सब्सक्राइब करें Guruji WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सलेक्शन के लिए। दोस्तों आज की है वीडियो आप सभी शिक्षक भर्तियों के लिए समान रूप से कारगर साबित होगी। एग्जाम के पहले ये तीन से चार नंबर जो आते हैं, आप बड़ा परेशान रहते हो, सर GRAPHPAPER क्या है, कौन सी दशमलव संख्याओं से संबंधित है, थ्री डी फिगर क्या है, टू डी फिगर क्या है, मैथमेटिक्स में ये पैडागोजी का सेक्शन बड़ा परेशान करता है। तो हम ऐसे कुछ पॉइंट बताएँगे जिससे आपको एग्जाम में पूरे में पूरे नंबर भी मिल जाएँगे और कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। पूरी तरीके से ये वीडियो चित्रात्मक होगी और पांच से छह मिनट की वीडियो होगी, ज्यादा नहीं होगी। बड़ा ध्यान से कंसंट्रेशन के साथ इस वीडियो को देखिएगा और अपने कॉपी में चार पॉइंट को नोट कर लेना है। अब हम चलेंगे, स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम देखिएगा अबेकस को जानते हैं कि अबेकस क्या होता है। बच्चा बच्चा जानता होगा, लेकिन हम फिर भी यहां पर आपको फिगर वाइज समझाने की कोशिश करते हैं कि भाई अबेकस होता क्या है और कहां पर यूज होता है और किस देश ने यह दिया है, यानी कौन आविष्कारक है, ठीक है ना। ये सारी चीजें हम इस वीडियो में बताएंगे। एक बार शेयर कर देना है जमकर और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। क्लियर? जी हाँ। अब देखिएगा, अगर बात करें अबेकस की बात करें, अबेकस का हिंदी रूपांतरण होता है गिनतारा। क्या होता है? हिंदी रूपांतरण जो होता है वो गिनतारा होता है। गिनतारा का मतलब ही आप समझ गए होंगे कि ये जो छोटे बच्चे होते हैं इनको छोटी कक्षाओं में, जो प्राथमिक लेवल की कक्षाएं होती हैं कि भैया एक के बाद दो आता है, दो के बाद तीन आता है, तीन के बाद चार आता है, तो पहले तो गिनती को सिखाने में ये मदद करता है। अबेकस एक मोतियों पर आधारित, बिंदु पर आधारित क्या है, एक क्या है, एक पॉइंट है जो आप इस फिगर में देख रहे हो, जिसमें क्या करता है कि इसका प्रयोग काउंटिंग में किया जाता है। मतलब मेरा कहने का मतलब है कि जो बच्चे हैं, जो बच्चे छोटी क्लास के हैं, उनको काउंटिंग को सिखाने के लिए हम अबेकस का प्रयोग करते हैं। मुख्यतः गिनतारा आप देख रहे होंगे, यहां पर लिखा है गिनतारा। गिनतारा का मतलब ही, गिनतारा का मतलब क्या है, गिनतियों से संबंधित है। अच्छा, बच्चे को जब गिनतियां आ जाएंगी तो मैं आसानी से कह सकता हूं कि वो प्लेस वैल्यू सीख जाएगा, फेस वैल्यू सीख जाएगा, एडिशन सीख जाएगा, सब्सट्रैक्शन सीख जाएगा, है ना, मतलब जोड़ और घटाव भी सीख जाएगा। मेरा कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि अबेकस वह चीज है जो गिनती को सीखने में मदद करता है, बच्चे को जोड़ने में मदद करता है, बच्चे को घटाने में मदद करता है, फेस वैल्यू, प्लेस वैल्यू, स्थानीय मान और जातीय मान की, आ, वैल्यू को जानने में मदद करता है। तो सिंपल सी बात मैं कह सकता हूं कि अबेकस आपका छोटी कक्षाओं के लिए होता है, जो काउंटिंग को सिखाने के लिए यूज किया जाता है। मैंने चार बार रिपीट किया, इन चीजों को भूलना नहीं है, अब आपकी जिम्मेदारी है। अच्छा, बात करते हैं आविष्कारक देश कौन सा है।
तो अगर हम कहें कि भाई आविष्कारक देश कौन सा है, तो आविष्कारक देश जो है ना वो आपका क्या है, चाइना है, और ये चाइना के साथ हमारा आंसर चला जाएगा। यह आपको याद रखना है कि इस अबेकस की खोज किसने करी है, कि भैया बच्चों को किस तरीके से सिखाया जाए, तो एक खेल खेल के मेथड में हमने यानी चाइना ने जो है इस फिगर को दिया है, जिसको काउंटिंग को सिखाने के लिए किया जाता है। सबसे पहले इसका प्रयोग जो है एडिशन में यानी जोड़ने में ही किया जाता था। ठीक है, कोई समस्या नहीं है। चलिए हम यहाँ पर एक बार और फिगर को देख लेते हैं अच्छी तरीके से कि यही भैया बिंदु आधारित मोतियों पर आधारित क्या है, एक अबेकस है, जिसको जो है बच्चे आसानी से खेल खेल में इधर इधर जो है क्या कर देते हैं, इस मोती को इधर बढ़ा दिया, एक कर दिया, फिर उसने कहा दो कर दिया, फिर इसने कहा तीन कर दिया, फिर इसने कहा चार कर दिया। तो ऐसे बच्चे सीख भी जाते हैं और उसको आनंद भी आता है। चलिए बहुत बढ़िया। अब बात करते हैं यहाँ पर जियो बोर्ड। जियो बोर्ड क्या होता है, जियो बोर्ड भी हम सिखा देते हैं आपको बहुत अच्छी तरीके से आसान भाषा में। चलिए देखिएगा, जियो बोर्ड आप फटाफट डाल लीजिएगा, क्या फटाफट डाल लीजिएगा यहाँ पर अपनी आ, कॉपी में एक पेज में कि जियो बोर्ड होता क्या है। जियो बोर्ड एक्चुअल में आप देख रहे होगे फिगर में कि जियो बोर्ड जो होता है वो एक ऐसा पैमाना होता है जिससे बच्चे खेल खेल विधि में अपने फिगर्स को समझ लेते हैं। कहीं ना कहीं आप देख रहे होगे कि कहीं ना कहीं त्रिभुज बना है, कहीं रेक्टेंगल है, कहीं आपका क्या, कहीं कहीं ना आपको हर फिगर इसमें मिलेगा। तो मैं कह सकता हूं कि बच्चे इन खूंटियों पर देख रहे होगे ये खूंटियां लगी हुई हैं, इन खूंटियों पर धागे या रबड़ बैंड का इस्तेमाल करके और इस तरीके का फिगर जो है बना लेते हैं। कहीं ये फिगर बनाया, कहीं ये फिगर बनाया। ये किसके लिए है? अब क्वेश्चन में ये बहुत आता है, क्वेश्चन में कैसे पूछा जाता है कि जियो बोर्ड से संबंधित कथन कौन सा सही है। तो जियो बोर्ड हमेशा ज्यामिति, आपको आंसर क्या ढूंढना है, ज्यामिति। ये ट्रिक लिख लेना नीचे, जियो बोर्ड के लिए आपको ज्यामिति वाला ऑप्शन ढूंढना है। मतलब जियो बोर्ड जो हमेशा क्या होता है, संबंधित होता है, वो ज्यामिति आकृतियों से संबंधित होता है। अब एक बार आपको समझा देते हैं। देखिए, जियो बोर्ड रबड़ या बैंड या धागे का इस्तेमाल करके बच्चों को खुली व बंद आकृति सिखाने में आप मदद कर सकते हो कि बच्चा किस तरीके से आयत सीखेगा, किस तरीके से वृत्त सीखेगा, किस तरीके से त्रिभुज सीखेगा। जियो बोर्ड बहुत ही उपयोगी है। कैसे? बच्चे को आसान भाषा में करके सिखाने में। मेरी बात समझ गए ना? मेरी बात समझ गए ना? सिंपल वे, वे में यहां पर आप सब चीजों को बता रहे हैं। जैसे, जैसे अगर मैं कह दूं कि सर क्या, जैसे बच्चा यहां पर सीखता है त्रिकोण, वर्ग, आयत जैसी ज्यामिति आकृतियां, इसको बहुत अच्छी तरीके से नोट कर रहे हैं ना, क्योंकि जियो वर्ड हमेशा ज्यामिति, ज्योमेट्री जो फिगर होते हैं उनको दिखाने के लिए ही किया जाता है। लेकिन एक सबसे कठिन पॉइंट पूछा जाता है, जबरदस्त पॉइंट पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से जियो बोर्ड से संबंधित यानी आपका कौन सा कथन सही है, कौन सा नहीं है। तो हमेशा याद रखना है, जियो बोर्ड केवल टू फिगर के लिए होता है, ना कि थ्री डी फिगर के लिए होता है। यह आपको याद रखना है, ठीक है। तो आपको क्या याद रखना है, केवल टू डी फिगर के लिए GEOBOARD उपयोगी है, ना कि थ्री डी फिगर के लिए, थ्री डायमेंशनल के लिए यहां पर उपयोगी नहीं है। तो एक बार सभी बच्चों ने यह बता दीजिए मुझे कि कोई समस्या तो नहीं है, कोई समस्या तो नहीं है GEOBOARD से संबंधित, बताइए। चलिए बहुत अच्छे गाइस, क्या बात है। चलो केवल स्टडी पर ध्यान दे दीजिएगा, सबका यहाँ पर नेचर वेचर सब लोग देखते हैं, क्लियर। हाँ जी, स्टडी पर ही ध्यान दें, बच्चा पार्टी जितने भी हैं स्टडी पर ध्यान दें, क्लियर, ओके। क्योंकि फिर बाद में ये मौका नहीं मिलेगा, जिंदगी भर आप बातें करेंगे कोई फैक्ट नहीं, फर्क नहीं पड़ता है। चलिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो अगर हम देखें कि GEOBOARD का एक और फिगर देखते हैं। फिगर में क्या है कि GEOBOARD के फिगर में आयत त्रिभुज जैसी आकृतियां, ज्योमेट्री जैसी आकृतियों को बच्चे खेल खेल में सीख लेते हैं बनाना, वही क्या है, GEOBOARD है। समस्या सॉल्व, समस्या सॉल्व हुई, बताइए। चलिए ठीक है, हाँ जी, जो टेन ग्राम को देख लेते हैं भाई, टेन ग्राम क्या है। टेन ग्राम देखिएगा, टेन ग्राम है क्या, टेन ग्राम को हम देखते हैं कि भाई टेन ग्राम क्या है, और फिगर में आप देख रहे होगे कि टेन ग्राम के मैंने कुछ चित्र भी बनाए हैं, कुछ मैंने चित्र भी बनाए हैं। चलो टेन ग्राम वो होता है जो आपका खेल खेल में क्या, खेल खेल में आप सारी चीजों को बना लेते हो। किस तरीके से, अब भाई हमने GEOBOARD भी खेल खेल में बनाया था, लेकिन टेन ग्राम क्या है, टेन ग्राम वो है दोस्तों जिसमें हम जानवरों के चित्र बना सकते हैं, जिसमें हम पक्षियों के चित्र बना सकते हैं, जिसमें हम हर तरीके का ऐसा चित्र बना सकते हैं कि चित्र भी बन जाए और कुछ ऐसा फिगर भी बन जाए कि बच्चा सीख भी जाए। बोले कैसे? आप देखिएगा यहां पर टेन ग्राम चीज एक चीज ऐसी है जो क्या है, यहां पर चीन की पद्धति है। टेन ग्राम एक ऐसी चीज है जो चीन की पद्धति है, यानी आविष्कारक देश कौन सा है, ABACUS को भी चीन ने दिया है, टेन ग्राम को भी चीन ने दिया है। एक इस तरीके की पहेली है, क्या है, एक पुरानी पहेली है। टेन ग्राम के अलग-अलग टुकड़ों से हम कई जानवर, यानी कागज के टुकड़े मैंने ले लिए, हमने क्या कर दिया, हमने इस तरीके का फिगर बना दिया कि बिल्ली बन गई, बतख बन गई, खरगोश बन गया, है ना। ऐसे सारे पॉइंट को हमने इस तरीके से बना दिया और साथ में क्या बन रहा है इसमें, साथ में कहीं ना कहीं मुझे त्रिभुज भी बन रहा दिख रहा है, ये त्रिभुज भी बन रहा है, ये त्रिभुज, ये छोटा त्रिभुज, बड़ा त्रिभुज, है ना, ये छोटा, ये बड़ा, ये, तो मैं कह सकता हूं कि आयत भी बन रहा है, तो मैं कह सकता हूं कि मेरा काम भी हो रहा है, बच्चे सीख भी रहे हैं, और क्या हो रहा है, बच्चे सीख भी रहे हैं और चित्र भी बन रहा है। मैं कह सकता हूं आसानी भाषा से, आसान भाषा से कि बच्चे अगर गिनती सीख रहे हैं तो वो काट काट के टुकड़ों को ऐसे फिगर बना रहे हैं, है ना, ऐसे फिगर बना रहे हैं। तो मैं कह सकता हूं यहां पर कि भैया सारे फिगर भी बन रहे हैं और पूरी तरीके से क्या है, फिश भी बन रही है, क्रो भी बन रहा है, वर्ड भी बन रहा है, किड भी बन रहा है, ट्री भी बन रहा है, डॉग भी बन रहा है। इस तरीके से टुकड़ों को सेट किया जाए कि फिगर भी बन जाए और बच्चे आनंदित तरीके से सारी चीजों को TENGRAM से सीख भी जाएं। आप देख रहे होंगे कि पांच छह सात आठ ए बी सी डी सब कुछ आप बना सकते हो इन टुकड़ों से, और बीच बीच में आपको आकृतियां भी त्रिभुज वाली सारी बनती हुई दिखाई दे रही होंगी। कोई समस्या बताइए, कोई समस्या है? है ना, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। क्लियर हुआ, सारे पॉइंट क्लियर हो गए। अब हम चलते हैं लास्ट पॉइंट पर, देखते हैं कि ये जियो बॉक्स क्या होता है। ये जियो बॉक्स दोस्तों वो होता है, जियो बॉक्स ऐसी पद्धति है जो आपने ऊपर GEOBOARD पढ़ा है, जियो बॉक्स ऐसी पद्धति है जो ज्योमेट्री में यूज होता है। ज्योमेट्री में यूज कैसे होता है? ज्योमेट्री में यूज ऐसे होता है जैसे आप चांदा का यूज करते थे, पटरी का यूज करते थे, पेन पेंसिल, इस तरीके का सारा कुछ मटेरियल आपको जियो बॉक्स में मिलता है। जियो बॉक्स क्या है? जियो बॉक्स वो है जो ज्यामि-, ज्यामितीय पद्धतियों का रखने का सामान है। ज्यामितीय पद्धतियों में यूज होने वाला सामान जिसमें रखा जाता है वो जियो बॉक्स है। जियो बॉक्स में क्या-क्या होगा? चांदा होगा, पटरी होगा, पेंसिल होगा, कटर होगा, रबड़ होगा, यानी सारी चीजें, सारे उपकरण जो ज्यामिति में उपयोग होते हैं वो जियो बॉक्स है। कोई समस्या बच्चे बताइए? कोई समस्या नहीं होना चाहिए। क्लियर? सारी चीजें क्लियर हो रही हैं, बहुत अच्छे। अब हम बात कर लेते हैं लास्ट पॉइंट पर। लास्ट पॉइंट हमारा क्या है? GRAPHPAPER है। GRAPHPAPER से क्वेश्चन बनता है। GRAPHPAPER से क्वेश्चन ये बनता है, कहता है कि निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा पद्धति है जिसमें दशमलव संख्याओं का उपयोग करते हैं? तो उसमें ऑप्शन होता है TENGRAM, GRAPHPAPER, GEOBOARD। तो याद रखना है कि GRAPHPAPER का चित्र यह है और GRAPHPAPER से हम क्या करते हैं, दशमलव संख्याओं के पढ़ने के लिए, ज्योमेट्री के लिए दोस्तों जियो, GEOBOARD, दशमलव संख्याओं के लिए दोस्तों GRAPHPAPER, गिनती के लिए गिनतारा अबेकस, है ना। तो ये सारी चीजें आपको हमने बताई हैं बहुत जबरदस्त तरीके से। जैसे अगर मैं कहूं कि 0.2 इंटू 0.3 कितना होता है, इस तरीके से अगर आ जाए कितना होता है ये नहीं पूछेगा, लेकिन अगर ऐसा ही क्वेश्चन दे दिया, पिछली बार यही क्वेश्चन आया था, कह रहा है ये हमें किस में जो है कैसे मदद मिलेगी, गिनतारा में मिलेगी, अबेकस में उसमें मिलेगी, GRAPHPAPER में मिलेगी, या हम GEOBOARD में मिलेगी। तो इस तरीके को, इस पद्धति को जोड़ने के लिए GRAPHPAPER का इस्तेमाल किया जाएगा। तो वहां पर आपको आंसर किसमें मारना पड़ेगा, GRAPHPAPER में मारना पड़ेगा। कोई समस्या है बताओ? जी हाँ, ठीक है, सारी चीजें क्लियर हुई, एक एक चीज क्लियर करा दी है। कोई भी बच्चा ये नहीं कह सकता कि सर मेरे को समझ में नहीं आया।
सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सलेक्शन के लिए।